नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pankaj Mathpal, C F P C W M। स्वागत है आपका मेरे youtube channel पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Index Fund के बारे में। Index Fund एक तरह के Mutual Funds होते हैं। जिस तरह से Mutual Fund में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो पैसे को स्कीम के ऑब्जेक्टिव के आधार पर एक शेयर्स के portfolio में या फिर बॉन्ड्स या डिबेंचर्स के portfolio में इन्वेस्ट किया जाता है। इसी तरह से Index Fund को भी यदि वो इक्विटी Index Fund है तो इक्विटी शेयर्स के portfolio में इन्वेस्ट किया जाता है। फर्क यह है कि जो एक्टिवली मैनेज्ड इक्विटी फंड्स होते हैं वहां पर फंड मैनेजर इनको एक्टिवली मैनेज करते हैं, यानी कि डिसाइड करते हैं किन stocks में, किन शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया जाना चाहिए और कब खरीदा जाए शेयर्स को और कब बेचा जाए। लेकिन जो Index Fund होते हैं यहां पर जिस इंडेक्स को ये फंड ट्रैक करते हैं उन्हीं stocks में इन्वेस्ट किया जाता है। यानी कि यदि ये निफ्टी 50 Index Fund है तो निफ्टी 50 के जो 50 stocks हैं वही आपके स्कीम के portfolio में भी होंगे। यदि ये निफ्टी बैंक Index Fund है तो इसका मतलब यह है कि निफ्टी बैंकिंग इंडेक्स जो है उसके portfolio में जो बैंकिंग stocks हैं वही स्कीम के portfolio में है। Index Fund का रिटर्न इंडेक्स की परफॉर्मेंस पर डिपेंड करता है। यानी कि उदाहरण के तौर पर यदि एक महीने में निफ्टी 50 2% से ग्रो करता है तो निफ्टी 50 Index Fund भी लगभग 2% से ही ग्रो करेगा। थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है जिसको हम ट्रैकिंग एरर कहते हैं, अदरवाइज फंड की परफॉर्मेंस इंडेक्स को रेप्लिकेट करती है। Index Fund में इन्वेस्ट करने का फायदा यह है कि यहां पर जो एक्सपेंस है वो किसी भी एक्टिवली मैनेज फंड के मुकाबले में बहुत ही कम होता है। और दूसरी बात यह है कि जब आप Index Fund में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको बहुत कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। यदि आप निफ्टी 50 में इन्वेस्ट कर रहे हैं या फिर आप निफ्टी बैंक इंडेक्स में कर रहे हैं तो जिस तरह से वो इंडेक्स परफॉर्म करेगा उसी तरह से आपका फंड परफॉर्म करेगा और आपको इसको खरीदने से पहले उसके portfolio को देखने की जरूरत नहीं होती है। Index Fund में एक्टिवली मैनेज फंड के मुकाबले में रिस्क थोड़ा कम होता है, क्योंकि यहां पर आपको देखने की जरूरत भी नहीं है कि किस तरह के stocks में इन्वेस्ट किया हुआ है। यदि एक बार आपने डिसाइड कर लिया कि आपको निफ्टी 50 में इन्वेस्ट करना है या फिर डिसाइड किया कि आपको निफ्टी बैंक में इन्वेस्ट करना है तो आप सिंपली उस फंड में इन्वेस्ट कर लेते हैं। लेकिन यहां पर रिटर्न्स की बात करें तो रिटर्न्स लॉन्ग टर्म में देखा गया है कि एक्टिवली मैनेज्ड फंड्स के रिटर्न Index Fund के मुकाबले में बेहतर हो सकते हैं। तो यदि आप थोड़ा सा अधिक रिस्क लेकर अधिक रिटर्न कमाना चाहते हैं तो ऐसे में आपके लिए एक्टिवली मैनेज फंड बेहतर साबित हो सकते हैं। लेकिन यदि आप नए इन्वेस्टर हैं, आपको Mutual Fund के बारे में जानकारी ज्यादा नहीं है, आप पहली बार Mutual Fund स्कीम में इन्वेस्ट करने का प्लान कर रहे हैं, तो ऐसे में Index Fund को सिलेक्ट करना आपके लिए आसान होता है, क्योंकि यदि आप एक डाइवर्सिफाइड इक्विटी फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जो कि लार्ज कैप stocks में इन्वेस्ट कर रहा हो, तो ऐसे में आप निफ्टी फिफ्टी फंड का चुनाव कर सकते हैं। तो इस तरह से आप शुरुआती दौर में Index Fund में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में हमेशा ध्यान रहे कि एक्टिवली मैनेज फंड आपको Index Fund के मुकाबले में अधिक रिटर्न्स देने की क्षमता रखता है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस video को लाइक करना ना भूलें और साथ ही इसको अधिक से अधिक शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव, अपने सवाल पोस्ट करना ना भूलें। और यदि आपने हमारा YouTube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you. जय हिंद।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.